सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Dream11 में प्लेयर का क्रेडिट अप और डाउन कब होता है और क्रेडिट अप और डाउन होने से क्या फर्क पड़ता है। जब भी आप मेगा ग्रैंड लीग में टीम बनाते हो ना, तो जो Dream11 में प्लेयर का जो क्रेडिट अप होता है और डाउन होता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपका भी सपना है Dream11 में मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन आकर अच्छा खासा विनिंग करना, तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि Dream11 खुद आपको बताता है कि आपको इस मैच में किस प्लेयर को लेना है, किस प्लेयर को ड्रॉप करना है, कौन सा प्लेयर उस मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस करने वाला है और कौन सा प्लेयर उस मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस नहीं करने वाला है। और Dream11 आपको खुद बताता है क्रेडिट अप और डाउन करके कि इस मैच में कौन ऐसा प्लेयर है जो ट्रंप प्लेयर होने वाला है, जो आपको मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन दिला सकता है। लेकिन आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिसको क्रेडिट अप और डाउन का मतलब समझ में ही नहीं आता है कि आपको प्लेयर को कब लेना है। अगर किसी प्लेयर का क्रेडिट अप हुआ है तो आपको टीम में लेना है या नहीं लेना है, और अगर किसी प्लेयर का क्रेडिट डाउन हुआ है तो आपको टीम में लेना है या नहीं लेना है, और आप कैसे पता करोगे कि क्रेडिट अप हुआ है और डाउन हुआ है। तो चलिए एक एक करके मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। तो सबसे पहले करना क्या है, अगर आपको किसी भी प्लेयर का क्रेडिट अप और डाउन देखना है तो सिंपल सा करना कुछ नहीं है, उस प्लेयर पर आपको क्लिक कर देना है। सिंपल सा जैसे ही क्लिक करोगे ना, आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। अब यहां पर ध्यान से देखोगे तो मैंने एक प्लेयर लिया है क्विंटन डिकॉक। अब इसमें देखोगे ध्यान से तो सबसे पहले इसका क्रेडिट कितना था, 8.5 था। यहां पर भी कितना था, 8.5 था, और यहां पर कितना हो गया है, 8 हो गया है। यानी यहां पर 8.5, यहां पर भी 8.5, लेकिन यहां पर देखोगे तो आधा क्रेडिट इसका कम कर दिया है Dream11 वालों ने। क्रेडिट कम क्यों किया है इसका रीजन देखो। जब इसका क्रेडिट यहां पर 8.5 था तो कोई परफॉर्मेंस नहीं किया था, बंदा खेला ही नहीं था। फिर भी जैसे ही क्रेडिट इसका फिर से 8.5 हुआ वैसे ही कुछ परफॉर्मेंस नहीं किया। तो Dream11 वालों ने क्या देखा कि इसका क्रेडिट कितना है, 8.5 है, लेकिन ये परफॉर्मेंस नहीं कर रहा है। लेकिन क्या किया कि इसका क्रेडिट इसका क्या किया, आधा कम कर दिया। यानी क्रेडिट इसका आधा कम कर दिया। यानी मैनुअली देखा जाए तो क्रेडिट इसका पहले ज़्यादा था लेकिन कम कर दिया है। वैसे ही 101 पॉइंट दिया और ड्रीम टीम में भी था, यानी जो टीम रैंक वन में आई थी उसमें ये प्लेयर था। तो आपको करना क्या है, यहां से आपको क्या सीखने को मिला कि अगर कोई प्लेयर है और वो उसका रिसेंट फॉर्म खराब चल रहा है, जैसे कि देख सकते हो एक प्लेयर है इसका रिसेंट फॉर्म खराब है, लेकिन अगर Dream11 वालों ने उस प्लेयर का क्रेडिट डाउन किया है यानी कम किया है, तो समझ लेना वो बंदा उस मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस करेगा और जो टीम रैंक वन में आएगा उसमें वो प्लेयर होगा ही होगा। अब आपको देखना कहां से है कि इस मैच में इसका क्रेडिट डाउन हुआ है या कम हुआ है। तो ये वाला जो क्रेडिट होता है, यहाँ वाला जो ये वाला देखोगे, ये आपका रिसेंट मैच का दिखाता है, यानी पिछले मैच का दिखाता है। और जो यहाँ आपका जो क्रेडिट दिखेगा, ये वाला देखो, ये वाला क्रेडिट, ये वाला क्रेडिट आपका क्या होता है, उस मैच का होता है जिस मैच में आप टीम बना रहे हो, यानी जो मैच खेला जाने वाला है उस मैच के लिए क्रेडिट आप यहां से देख सकते हो क्रेडिट को। समझ में आ चुका है। एक और मैं प्लेयर दिखाता हूं, इस प्लेयर को देखो, सूर्य कुमार यादव को, जिसको हम स्काई के नाम से भी जानते हैं। अब देखोगे तो इसका क्रेडिट पहले कितना था, नौ था, यहां पर भी नौ था, लेकिन यहां पर क्या हुआ, आठ पॉइंट पाँच हो गया। इसमें भी वही फंडा है, यानी पहले इसका क्रेडिट कितना था, नौ था, नौ था, लेकिन फॉर्म क्या था, खराब है, देख लो तेरह पॉइंट दो पॉइंट। लेकिन जैसे ही Dream11 वालों ने इसका क्रेडिट डाउन किया वैसे ही सड़सठ पॉइंट दिया। समझ में आ चुका है। और ये बंदा क्या था, ड्रीम टीम में था, रैंक वन वाले टीम में। अब देखोगे तो इसका क्रेडिट इस मैच में, अगले वाले मैच में नौ है, यानी उस मैच में ये बंदा फ्लॉप हो सकता है, क्योंकि इसका क्रेडिट क्या है, बढ़ा दिया गया है। समझ में आ चुका है। और मैं प्लेयर दिखाता हूं, यही वाला प्लेयर देखो फिर से, यहाँ पर कितना था, आठ पॉइंट पाँच है, तैंतीस पॉइंट दिया, लेकिन जैसे ही इसका नौ किया, क्रेडिट इसका आधा बढ़ाया, वैसे ही एक सौ बीस पॉइंट दिया। समझ में आ चुका है ना। और भी मैं दिखाता हूं, उसके बाद मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि इसका फंडा होता क्या है, इसका लॉजिक बोलता क्या है। अब ये देखो काइले मेयर्स, काइले मेयर्स का देखोगे तो यहाँ पर क्या था, सात पॉइंट पाँच था, दस पॉइंट दिया। यहाँ पर भी सात पॉइंट पाँच था, दस पॉइंट दिया। यहाँ पर जैसे ही क्रेडिट इसका क्या किया, बढ़ाया गया, आठ पॉइंट पाँच कर दिया, साढ़े सात से साढ़े आठ कर दिया, वैसे ही सिक्सटी नाइन पॉइंट दिया और ड्रीम टीम में था। अब यहाँ पर देखोगे तो इसका क्रेडिट इसका डाउन किया गया है, देख लो अगले वाले मैच में, तो उसमें भी ये बंदा परफॉर्मेंस करेगा, इस बात को याद रखना। और मैं दिखाता हूँ यहाँ पर देखो ध्यान से, कैमरन ग्रीन का देखोगे तो यहाँ पर क्या था, सात पॉइंट पाँच है, इकतालीस पॉइंट दिया है। यहाँ पर देखोगे तो आपका आठ पॉइंट पाँच है, यानी एक क्रेडिट इसका बढ़ाया है, वैसे ही ये बासठ पॉइंट दिया। अब इसका लॉजिक क्या बोलता है वो मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। सबसे पहले वहां पर मैं चला जाता हूं इजी से, ये वाला देखो क्विंटन डिकॉक वाला सेक्शन। अब यहां पर आपको समझना क्या है, पहला पॉइंट याद रखना, जो आप इस प्लेयर को देख सकते हो कि अगर कोई प्लेयर है और उसका रिसेंट फॉर्म खराब चल रहा हो और अगर Dream11 वालों ने उस प्लेयर का क्रेडिट डाउन किया है तो समझ जाना वो प्लेयर उस मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस करेगा और जो टीम रैंक वन में आएगा उसमें ये प्लेयर रहेगा। जैसे कि क्विंटन डिकॉक देख सकते हो इजी से, इसका रिसेंट फॉर्म पहले क्या था, पूरा खराब था, लेकिन जैसे ही क्रेडिट इसका डाउन हुआ वैसे ही बंदा बेस बेहतरीन परफॉर्मेंस कर दिया। समझ में आ चुका है पहला पॉइंट। अगला पॉइंट देखो यहाँ पर ये वाला, इसमें भी वही फंडा है, रिसेंट फॉर्म खराब है, परफॉर्मेंस नहीं है, जैसे ही डाउन वैसे ही सड़सठ पॉइंट, यानी वही वाला फंडा है पहला लॉजिक। अब इसमें देखोगे, यहाँ पर देखो, इसमें आपका 8.5 है, 33 पॉइंट दिया, लेकिन जैसे ही इसका क्रेडिट बढ़ाया गया है वैसे ही 120 पॉइंट दिया। तो आपको समझना क्या है कि अगर कोई प्लेयर है और उसका रिसेंट फॉर्म खराब चल रहा हो, समझ में आ चुका है, और अगर क्रेडिट उसका बढ़ाया गया है तो समझ जाना वो उस मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस करेगा, जो आप आसानी से देख सकते हो। खुद से लॉजिक लगा लो ना, सब कुछ आपको दिख रहा है। उसके बाद आपका अगला पॉइंट देखो, ये वाला काइले मायर्स, इसमें भी देखोगे तो वही फंडा है, रिसेंट फॉर्म खराब है, इसका क्रेडिट इसका बढ़ाया गया है, 69 पॉइंट दिया, ड्रीम टीम में था, ठीक है, और फिर आपका इसका क्रेडिट इसका डाउन किया गया है, बेहतरीन परफॉर्मेंस करेगा अगले वाले मैच में, समझ में आ चुका है। उसके बाद देखो लास्ट वाला कैमरन ग्रीन, इसमें देखोगे तो इसका भी क्रेडिट इसका बढ़ाया गया है, पहले कम था अब बढ़ाया गया है तो बासठ पॉइंट दिया। तो मैनुअली इसमें आपका दो फंडा है कि अगर कोई प्लेयर है उसका रिसेंट फॉर्म खराब चल रहा हो और अगर उसका क्रेडिट डाउन किया गया है तो समझ जाना वो प्लेयर उस मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस करेगा। और अगर कोई प्लेयर है उसका रिसेंट फॉर्म खराब चल रहा है और अगर उस प्लेयर का क्रेडिट बढ़ाया गया है फिर भी वो बंदा उस मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस करेगा। और अगर कोई प्लेयर है जिसका रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, और अगर उसका क्रेडिट उसका बढ़ाया गया है तो समझ जाना वो बंदा उस मैच में फ्लॉप होगा। तो इस प्रकार से आप Dream11 में जो प्लेयर का क्रेडिट अप और डाउन होता है उसको समझ सकते हो। और मेगा ग्रैंड लीग जीतने के लिए ना ये वाला लॉजिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि Dream11 आपको खुद बताता है कि इस मैच में कौन सा प्लेयर चलेगा, कौन सा प्लेयर नहीं चलेगा, कौन सा प्लेयर ट्रंप होने वाला है जो आपको मेगा ग्रैंड लीग में अच्छा खासा विनिंग करवा सकता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता है। लेकिन मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे लोग सीख चुके होंगे कि क्रेडिट डाउन और अप का मतलब होता क्या है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इस चैनल में आपको इसी प्रकार से वीडियो मिलता रहता है।